नमस्कार, मैं Chef Ash, स्वागत है आपका मेरे इस न्यू वीडियो में। आज हम बनाएंगे Hakka Noodles Korean Style में। ये डिश दिखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है और इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। बहुत ही कम स्पाइसेस के साथ ये बन जाती है, आप घर पे इजीली बना सकते हो। तो चलिए आज की रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है एक पैन। पैन में डालना है तेल, तीन बड़े चम्मच तेल डालना है आपको। तेल जैसे ही गर्म होता है इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ लहसुन, चॉप किया हुआ हरी मिर्च, चॉप किया हुआ बेल पेपर्स, शिमला मिर्च, स्लाइस किया हुआ मशरूम, बारीक कटा हुआ हरा प्याज। अब इसे मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से और इसे पकाना है आपको एक से दो मिनट मीडियम फ्लेम पे। वेजिटेबल्स को सॉफ्ट कर लेना है। तो ये हमारे वेजिटेबल्स सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इसमें ऐड करेंगे नमक, डार्क सोया सॉस और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें डालना है धनिया बारीक कटा हुआ। अगर इस डिश को हेल्दी बनाना है, थोड़ा और टेस्टी बनाना है तो आप इसमें पालक यूज़ कर सकते हैं। फाइन चॉप करके आप पालक डाल सकते हैं इसमें, बहुत ही अच्छा लगता है उसके साथ। वेजिटेबल्स को एक से डेढ़ मिनट तक आपको पकाना है। तो ये देखिए हमारे जो वेजिटेबल्स हैं वो पक चुके हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे हम आधा चम्मच सफ़ेद तिल और इसे भी अच्छे से वेजिटेबल्स के साथ मिला लेंगे। ये देखिए हमारे वेजिटेबल्स अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो इसमें ऐड करेंगे हम पानी। पानी है मैंने यहाँ पे दो बड़े ग्लास लिए हैं। पानी आपको इतना डालना है कि जो नूडल्स है वो अच्छी तरीके से पक सके। तो अच्छे से मिला लेना है, जो हमारे स्पाइसेस है वो मिक्स हो जाने चाहिए। उसके बाद क्या करना है आपको, इसमें नूडल्स डालना है। तो मैंने यहाँ पे दो पैकेट नूडल्स लिया है, इसे इस तरीके से इसमें डाल देंगे और पानी बॉईल होने का वेट करेंगे। तो ये देखिए धीरे धीरे हमारा पानी बॉईल होना स्टार्ट हो चुका है। अभी हमें क्या करना है, इसे हल्का सा मिक्स कर देना है। नूडल्स जैसे बॉईल होता है वो सेपरेट होने लगता है, तो उसे हल्का सा स्टर देंगे। तो अभी क्या करना है, गैस को हाई फ्लेम पे रखना है और इसे धीरे धीरे बीच बीच में स्टर करते रहना है और पानी रिड्यूस होने देना है। ये देखिए हमारा जो पानी है ऑलमोस्ट आधा रिड्यूस हो चुका है। तो ये स्टेज पे आपको क्या करना है, इसमें थोड़े और स्पाइसेस ऐड करने हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया एक चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच हर्ब्स, एक चम्मच शेजवान सॉस। अब इन स्पाइसेस को अच्छी तरह से मिला लेना है आपको और हाई फ्लेम पे इसे कुक करना है जब तक कि पूरा पानी रिड्यूस नहीं हो जाता है।
देखिए तो ऑलमोस्ट पानी हमारा जो है वो रिड्यूस हो चुका है और नूडल्स भी हमारा पक चुका है। थोड़ा सा इसे करेंगे गार्निश। तो गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पे स्प्रिंग ऑनियन लिया है, आप चाहें तो धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ये देखिए कितना टेम्पटिंग दिख रहा है और खाने में बहुत ही टेस्टी है सीरियसली। तो एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करें और मुझे आपका एक्सपीरियंस शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching, bye.